इस्राइल ने यमन पर अब तक का सबसे बड़ा हमला किया इस्राइल ने यमन पर इतने बंबरसाए कि यमन के कई शहर तेज धमाकों के आवास सिथर्रा उठे इस्राइल ने यमन के खुदेदा शहर को निशाना बनाया और इस हमले में खुदेदा बंदरगा पूरी तरह तबाह हो गया पांसे जो तस्वीर ने सामने आई उसमें खुदेदा पोर्ट के हमले के बाद आग की लप्टों में घिरा नजर आया या की लप्टे इतनी तेज थी कि इनने दो से तीन किलोमीटर दूर से भी देखा गया इस्राइल ने खुदेदा पोर्ट के अलावा यमन के तेल डिपोर्ट, रिफाइनरी और एक बिजली घर पर भी हमला किया और इस हमले के बाद यमन के कई इलाके धुआँ-धुआँ हो गए क्योंकि एर स्ट्राइक के बाद वहाँ आग लग गई और पूरे इलाके में धुएं का गुबार फैल गया इस्राइल ने ये हमला शुक्रवार को हुतियों द्वारा इस्राइल के तेल अवीव शहर में किये गए हमले के जवाब में किया शुक्रवार को यमन के हुती गृट ने इसराइल की सबसे बड़े शहर तेलवीव को ड्रोन से निशाना बनाया था जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई थी और इसलिए इसराइल ने होदेदा पोर्ट पर हमला करके तेलवीव पर हुए हमले का बदला लिया पताया जारे कि इसराइल के तरफ से की गई इस एर स्ट्राइक में तीन लोगों की मौत हो गई जबकि 87 से जादर लोग घायल हो गई इसराइल ने पहले ही बदला लेने की धमकी दी थी इसराइल ने यमन के उन इलाकों को निशाना बनाया जहां होती विद्रोहियों का कबजा है यमन पर इसराइल ने F-35 और F-16 लिलाकों विमानों से ताबरतोर हमले किये हवाई हमले में 8 F-35 लिलाकों शामल थे जबकि 5 F-16 लिलाकों विमानों ने एर स्ट्राइक की इस हमले के बाद इसराइल के प्रदान मंत्री बेंजमीन नितन्याहू दुनिया के सामने आए और उन्होंने अपने दुश्मनों को सक्चेतावनी देते वे कहा कि जो लोग इसराइल को नकसान पहुंचाना चाहते हैं उन्हें उनकी आक्रामता के लिए भारी की मत चुकानी पड़ेगी वही जिस समय इसराइल डिफेंस फोर्स यमन के उपर ताबरतोर बंबर सा रही थी वार्रूम में प्रदान मंत्री बेंजमीन नितन्याहू भी मौजूद थे नेतन्याहू खुद वार्रूम में मौजूद रहकर हमले की एक एक जानकारी ले रहे थे और वार्रूम का एक वीडियो भी साब में आया जिसमें खुद प्रदान मंत्री बेंजमीन नितन्याहू अधिकारियों से पलपल की अपडेट ले थे नजर आए हालकि इसे नेतन्याहू की एक बड़ी रनीती के तौर पर देखा जा रहा है और कहा जा रहा है कि बेंजमीन नेतन्याहू अपनी पॉलिटिकल स्थिदी को मजबूत करने में जुटे है वही इसराइल की स्ट्राइक पर अब हूती का जवाब भी आ गया है पूती गुटों की तरफ से कहा गया है कि वो इसराइल को हमले का जल्दी जवाब देंगे जस तरह से पहले हमास और इसराइल और अब यमन और इसराइल के बीच योद तेज होता जा रहा है उसका दुनिया पर असर पढ़ना तए है क्योंकि माना जा रहा है कि इसराइल के इस हमले के बाद इरान डारेक्ट इस लड़ाई में शामिल हो सकता है और अगर इरान इस लड़ाई में कूदा तो निश्चित तोर पर दुनिया दो गुटों में बटी दिखाई देगी जिसमें एक गुट इस्राइल के मित्र देशों का होगा और दूसरा गुट इरान और यमन के समर्थनवारे देशों का होगा गाजा में इस्राइली एरफोर्स ने एक बार फिर ताबरतोर बंबारी की है जिससे गाजा एक बार फिर धमाकों की गून से देहल उठा इस्राइली मिसाइल ने जिस तिकाने पर गिरी वो पूरी तरह सिधराशाई हो गया इस्राइल ने ऐसी बंबारी की कि पूरी बिल्डिंग तबाह हो गई वीडियो में साफ देख सकते हैं कि एक आदमी चहल कदमी करते हुए चल रहा होता है ठीक उसी बक्तवाओं को चीरती हुई इस्राइली मिसाइल बिल्डिंग पर गिरती है और पूरी की पूरी बिल्डिंग पलभर में तबाह हो जाती है कुछ दिखता है तो सिर्फ और सिर्फ आस्मान में उठता धुएं का गुबार इस्राइल को जानकारी मिली थी कि इस बिल्डिंग में हमास के आतंकियों ने ठिकाना बना रखा था जिसके बाद पूरी बिल्डिंग को इस्राइली एर फोर्स ने टागिट किया इस्राइल के बंबारी में पिछले 24 गंटे में गाजा के 37 लोगों की मौत हो गई वहीं 24 लोग गंबी रूप से घायल हो गए है घायलों का स्पिताल में भर्ती कराया गया है इस्राइल का हमास के खिलाफ ओपरेशन फिलहाल थमता नहीं दिखाई दे रहा इस्राइल के हमलों में अब तक करीब 38,919 लोगों की मौत हो चुकी है और करीब 90,000 लोग घायल है इतनी बड़ी संख्या में हताहत होने के बाद 20 जंग की आग कम नहीं हो रही है रोज इस्राइली सैनिक गाजा में आग बरसा रहे है इस्राइल के हमलों में बरबाद हो चुकी इमारते इस बात का सबूत हैं कि गाजा पूरी तरह तबाव और बरबाद हो चुका है इस बरबादी का अंत कब होगा योमीद लगाना भी मुश्किल होता जा रहा है पाकिस्तान सरकार ने इस्राइल के प्रिधान मंत्री बेंजमिन नेतनियाहू को आतंगवादी घोशित कर दिया है प्रिधान मंत्री शैबाज शरीफ के राजनीतिक सलाकार राना सनाउल्ला ने कहा कि नेतनियाहू एक आतंगवादी और यूद अपराद के दोशी है पाकिस्तान सरकार ने दुनिया से मांग की है कि नितन्याहू को आतंगवादी गोशित किया जाए फिरिस्तीनियों के खिलाफ युद अपरादों के लिए नितन्याहू को इंसाफ के कटगरे में खड़ा किया जाए और बेंजमिन नितन्याहू पर हजारों लोगों की मौत का दोशी मानते हुए उनके खिलाफ मुकदमा चलाया जाए बताया जा रहे कि दूर दक्षुन पंथी पार्टी तहरीकेत लबैक पाकिस्तान यानि टीलपी के दबाव में आकर पाकिस्तान सरकार ने नितन्याहू को आतंग वादी गोशित करने की मांग की है क्योंकि टीलपी के लोग बीते कुछ समय से अपनी कई मांगों को लेकर धरना दे रहे है और उनकी एक एहम मांग नितन्याहू को आतंग की गोशित करने की भी रही है और ऐसे में माना जा रहा है कि पाकिस्तान सरकार ने टीलपी के धरने को खत्म कराने के लिए ही ये फैसला लिया है हाला कि पाकिस्तान सरकार के इस फैसले पर दुनिया हस रही है पाकिस्तान की खिलाफ अफगान नागरिकों का विरोध विदेशी धर्ती पर भी देखने को मिल रहा है जर्मिनी की फ्रैंकफॉर्ट में पाकिस्तान के वानिज्य दूतावास में कुछ अफगान नागरिक गुजगर और दूतावास पर हमला बोल दिया पाकिस्तान के वानिजी दूतवास में घुसी अफगान नागरिकों को सुरक्षा कर्मियों ने रोपने की कोशिश की लेकिन तब तक कई लोग दिवार फान कर अंदर पहुँच चुके थे और अंदर जाकर तोड़ भी कड़े लगे और एक शक्त दूतवास कैंपस में लगे खंबे पर चड़ गया और पाकिस्तान का जंडा उतार कर ले आया इस दोरान प्रदर्शन कारियों की सुरक्षा कर्मियों से जड़ब भी हुई इनके हातों में अफगानिस्तान का जंडा भी था अफगान नागरिकों और सुरक्षा कर्मियों की बीच पाकिस्तानी दूतवास के बाहर काफी देर तक हंगामा चलता रहा और पाकिस्तान के किलाव जंकर नारे बाजी की इस घर्टा के बाद जर्मिनी ने पाकिस्तान दूतवास की सुरक्षा बढ़ा दी है अफगान नागरिकों के सरकत के बाद पाकिस्तान सरकार भी अलर्ट पर है हमले के बीचे का असली कारण पता नहीं चल पाया है लेकिन माना जा रहा है कि पाकिस्तान के ओर से अफगान शरनार्टियों को वापस अफगानिस्तान भीजने से लोगों में नाराज की है चीन और UAE एक जॉइंट सेने अभियास कर रहे हैं जिसमें UAE Air Force Fighter Jet Mirage 2000 के साथ हिस्सा ले रहा है Mirage Fighter Jet वही लड़ा को बिमान है जिसका इस्तिमाल भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ बालकोर्ट में एर्स्ट्राइक के ले किया था ताइवान भी Mirage 2000 Fighter Jet का इस्तिमाल करता है चीनी वाइव सेना और UAE Air Force चीन के शिंज्यांग प्रांथ में फालकन शील्ड 2024 नाम से जॉइंट एर एक्सरसाइस कर रहे हैं इस एक्सरसाइस में चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी की वाइव सेना ने अपने दो लड़ाकों विमानों J-10C और J-16 को तैनात किया है वहीं UAE की एर फोर्स अपने Mirage 2000 Fighter Jet के साथ ताकत दिखा रही है फ्रांस में बने Mirage 2000 लिड़ाकों विमानों का इस्तमाल भारत और ताइवान भी करते हैं अब इस एक्सरसाइस के जरीए चीन भी फाइटर जेट मिराज की ताकत देख रहा है UAE के रक्षा मंत्राले ने इस हपते की शुरुआत में सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर एक्सरसाइस की गोशना की थी UAE ने तीन विमानों को एक अग्यात हवाई अड़े पर दिखाते हुए दो तस्वीरे भी जारी की हाला कि चीन और UAE की वाई सेना ने अभी तक कोई ब्योरा सार्विजनिक नहीं किया है UAE की वाई सेना मुख्य रूप से F-16 और मिराज 2000 जैसी पश्चमी लड़ाकों विमानों का इस्तमाल करती है चीन अब इस Air Force exercise में ये जाननी की कोशिश में जुटी है मिराज 2000 लड़ाकों विमान उसके लड़ाकों विमानों के तुलना में कैसा है और उसकी ताकत क्या है क्योंकि फ्रांस के लड़ाकों विमान मिराज 2000 का इस्तमाल भारत भी करता है और चीन के जानी दुश्मन ताइवान के पास भी मिराज फाइटर जेट का जखीरा है जानलेवा हमले के बाद जॉनल ट्रम पहली बार प्रचार के लिए निकले और मिशिगन पहुंचे जहां उन्होंने जोरदार प्रचार किया बड़ी संख्या में ट्रम्प के समर्थक मौझूद रहे इस दौरान उन्होंने राश्रुपती बाइडन पर निशाना साधह और कमला हैरिस और नैंसी पलोसी को लेकर जोरदार तंच किया इसके साथ ही डॉनल्ड ट्रम्प ने डेमोक्राट उमीदवार जो बाइडन का मजाग उड़ाया और कहा कि वहां तो उनकी उम्र को लेकर उमीदवारी चोड़ने के लिए दबाव बनाया जा रहा है दरसल कई मौकों पर बाइडन की उम्र को लेकर सवाल खड़े हुए इससे ऐसा नहीं करना पड़ेगा डॉनल्ड ट्रम्प पर पिंसिल्वेनिया में रेली के दौरान जानलेवा हमला हुआ था गोली ट्रम्प के दाहीने कान पर लगी थी चोड़ के कारण ट्रम्प के कान पर सफेद पटी बांधे नज़र आए थे जिससे उनके समर्थर ने प्रचार का फैशन बना लिया और ट्रम्प के समर्थक भी अपने दाहीने कान पर पटी बांधे दिखाई दिये ट्रum की प्रती अपना प्यार जितानी के लिए उनके समर्थक भी अपने दाहीने कान पर पत्ती बंदवागर पहुंच रहे हैं जो एक फैस्छन स्टेट्मेंट बन गया है ट्रum के समर्थकों का कहना है कि हर हाल में हम उनके साथ खड़े रहेंगे ट्रम्प की कारेक्रम की कहीं तस्वीरें और वीडियोस सोशल मीडिया पर वारिल है। एक वीडियो में देखा जा सकता है कि उनके समर्थक इस नई लुक की तारीफ करते हुए कह रहे हैं कि जल्दी पूरी दुनिया में लोग इसे अपनाएंगे और अब यूएस में ये एक नया ट्रेंड है। दरसल 78 वर्षिय डॉनल्ड ट्रॉम्प पर एक रैली के दौरान जान लेवा हमला हुआ था। पेंसिल्वेनिया में जब वो एक चुनावी रैली को संबोधित कर रहे थे तभी 20 वर्षिय एक बंदुगधारी ने उन पर फारिंग की थी इस हमले में गोली उनके दाहिने कान पर लगी थी।